लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए Tv1India को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।
दोस्तों, वह दौर याद कीजिए जब पूरा भारत अंग्रेजों का गुलाम था, लेकिन देश के अंदर उससे भी बड़ी दासता का शिकार था बहुसंख्य बहुजन समाज। न उसे बोलने का हक था, न सम्मान का, न सुविधा में जीने का। दमन चक्र की बेड़ियों में जकड़ा हुआ वह बहुसंख्य और बहुजन समाज जुबान होकर भी मूक और गूंगा था। दास्ता की चीख थी, लेकिन उस आवाज को सुनने वाला कोई नहीं था। तब 31 जनवरी 1920 को Baba Sahab Ambedkar ने मूक नायक के जरिए दबे कुचले और पीड़ित बहुजनों की आवाज को बुलंद किया। मूक नायक के संपादकीय इसके सबूत हैं उस दौर की दासना के। Baba Sahab Ambedkar ने लिखा, आज हिंदुस्तान का बहिष्कृत समाज केवल शरीर से जिंदा है, जैसे कोमल वृक्ष जल के बगैर मुरझा जाता है, जैसे जलाशय से बाहर पड़ी मछली तड़पती रहती है, वैसे ही हिंदू समाज ने बहिष्कृत समाज को हजारों साल से विद्या और विकास रूपी जलाशय से दूर कर रखा है। उसका सुधार कैसे होगा? जब इस समाज की उन्नति की तृष्णा शांत होगी, राष्ट्र की एकता का वृक्ष तभी फूलेगा फलेगा, तभी राष्ट्र का भाग्योदय होगा। मूक नायक के जरिए Baba Sahab Ambedkar ने बहुजनों में प्रेरणा भरी, बहिष्कृत बंधुओं उठो, अपनी आंखें खोलो, जागो, विद्यामृत का पान करो और अपने ऊपर हो रहे अत्याचारों का मुकाबला करो। जी हां, यह आवाज मूक नायक की है जो बीते सौ वर्षों से वंचित समाज को जगाने में जुटी है। अगर आप भी सोए हैं, हार कर बैठ गए हैं, तो अब जाग जाइए, क्योंकि यह आवाज आपके लिए है, सिर्फ आपके लिए। मूक नायक जिंदाबाद, बाबा साहब जिंदाबाद।